क्या टिकटॉक की तर्ज पर अब ट्विटर को भी भारत में बैन कर दिया जाएगा? बहरहाल सोशल मीडिया पर कुछ इसी तरह की आवाजें उठ रही हैं, क्योंकि ट्विटर ने केंद्र सरकार के आदेश को लॉ ऑफ the land यानी भारत के कानून को एक तरह से मानने से इनकार कर दिया है। उसके बाद ट्विटर पर ही एक कैंपेन ट्विटर के खिलाफ चल रहा है कि ट्विटर को बैन किया जाए। मामला क्या है? मामला दरअसल यह है कि किसान आंदोलन के बहाने ट्विटर पर हजारों की संख्या में फर्जी अकाउंट्स और बहुत सारे ऐसे अकाउंट्स जो कि पाकिस्तान से जुड़े हुए हैं, खालिस्तानी एक तरह से आइडियोलॉजी से जुड़े हुए अकाउंट्स हैं, वो लगातार इस तरह की फेक न्यूज, प्रोपेगेंडा और इस तरह की पोस्ट ट्विटर पर डाल रहे थे, जिससे कहीं ना कहीं दिल्ली में हिंसा भड़कने की आशंका लगातार बनी हुई थी और हुआ भी। छब्बीस जनवरी को हिंसा भड़की भी। उसके बाद कार्रवाई करते हुए भारत सरकार ने ट्विटर को ग्यारह सौ अठहत्तर ऐसे अकाउंट्स को बंद करने का आदेश दिया था। उसके बाद ट्विटर ने इन अकाउंट्स को कुछ घंटों के लिए ब्लॉक जरूर किया, लेकिन कुछ ही घंटों बाद इनको अनब्लॉक भी कर दिया गया और भारत सरकार को electronics and information technology ministry को जवाब भेजा गया ट्विटर की तरफ से, जिसमें कहा गया कि दरअसल उनकी ट्विटर पॉलिसी के आधार पर किसी तरह का कोई वायलेशन नहीं होता है, लिहाजा वो इनको ब्लॉक नहीं कर सकते हैं और मिलकर बातचीत करने की गुहार भारत सरकार से वो लगाते हैं। लेकिन भारत सरकार इसके खिलाफ एक नोटिस फिर से भेज देते हैं। I T act sixty nine A के तहत कहा यह जाता है कि दरअसल ये ये जो अकाउंट है वो भारत की संप्रभुता, सुरक्षा और एकता अखंडता के खिलाफ लगातार प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं, फेक न्यूज डाल रहे हैं, इन पर बैन लगाना जरूरी है और उनको मानना पड़ेगा आदेश, लॉ ऑफ the land मानना पड़ेगा ट्विटर को, ट्विटर इंडिया को। उसके बाद होना यह था कि ट्विटर के अधिकारी information and electronics and information technology ministry के सचिव से मुलाकात करने वाले थे, लेकिन उससे पहले ही ट्विटर इंडिया ने खेल रचा। उन्होंने ट्विटर पर एक ब्लॉग डाला जिसमें बताया कि दरअसल भारत सरकार ने उनको कुछ अकाउंट्स ब्लॉक करने को कहा है, लेकिन वो अकाउंट्स ब्लॉक नहीं कर सकते क्योंकि ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के खिलाफ है। उन्होंने कहा कि the right to freedom of expression under Indian law, ये उसके खिलाफ है और ट्विटर पॉलिसी के का उल्लंघन भी नहीं करते हैं, लिहाजा वो नहीं कर सकते, इसलिए वो इसको ब्लॉक नहीं कर रहे हैं। हालांकि वो कहते हैं कि करीब करीब पांच सौ ऐसे अकाउंट्स हैं ग्यारह सौ अठहत्तर में से जो कि फेसलेस थे, नेमलेस थे, उनको ब्लॉक जरूर कर दिया गया है, लेकिन वो कंटेंट भी सिर्फ और सिर्फ इंडिया में विदहेल्ड रखा गया है, यानी इंडिया में वो कंटेंट दिखाई नहीं देगा, लेकिन बाकी देशों में वो कंटेंट ज्यों कहते हो ट्विटर पर रहेगा। यानी एक तरह से पार्शली थोड़ी बहुत बात मानने की बात ट्विटर ने कही और साफ तौर पर यह कह दिया कि ये ट्विटर पॉलिसी के खिलाफ है कि किसी को बैन किया जाए, और इंडिया के जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का लॉ है, मूलभूत अधिकार है, उसके खिलाफ भी है, ऐसा दावा ट्विटर ने किया। इसके बाद भारत सरकार ने एक बयान जारी किया जिसमें कहा गया कि देर ट्विटर इंडिया की तरफ से जो उन्होंने मुलाकात के लिए इच्छा जताई थी, उसके आधार पर सचिव स्तर के अधिकारी उनसे मिलने वाले थे, ट्विटर के सीनियर अधिकारियों से मिलने वाले थे, बातचीत होने वाली थी, लेकिन उससे पहले जिस तरीके से ब्लॉक डाला गया है ट्विटर ने, वो अजीब है। लिहाजा अब भारत सरकार को इस पर जवाब देना होगा। यानी एक तरह टकराव की स्थिति यहां पर नजर आती है। साफ तौर पर ट्विटर को मानना पड़ेगा भारत सरकार की बात, क्योंकि ट्विटर पर चल रहे कैंपेन के चलते छब्बीस जनवरी को दिल्ली में जबरदस्त हिंसा हुई, ये हम सब ने देखा। लिहाजा भारत सरकार ने स्पष्ट कर दिया कि केंद्र सरकार के आदेश को ट्विटर को मानना ही पड़ेगा। हालांकि उनके पास एक रास्ता है, वो कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, हाई कोर्ट जा सकते हैं, लेकिन ऐसा वो करेंगे नहीं, क्योंकि मैं आपको बताऊं कि कोर्ट पहले से ही तैयार बैठा है, क्योंकि कोर्ट इससे पहले कई मामलों में भारत सरकार को ही नोटिस भेज चुका है कि इस तरह के मामलों में वो कार्रवाई क्यों नहीं करती। इस बार तो दो कदम आगे बढ़कर भारत सरकार ने कार्रवाई की है। अगर ऐसे में ट्विटर कोर्ट जाता है तो मामला वहीं पर खत्म हो जाएगा, भारत सरकार को अपनी तरफ से कुछ कहने की जरूरत पड़ेगी नहीं, कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ट्विटर भी बचेगा कि कोर्ट जाए, जैसे कि टिकटॉक बचा था। टिकटॉक ने टिकटॉक बैन करने की बात जब शुरुआत में हुई थी तब टिकटॉक कोर्ट नहीं गया और बाद हालांकि बाद में भारत सरकार ने पूर्णतः ही बैन कर दिया। इसी तरह ट्विटर भी शायद बहुत अंतिम समय में शायद कोर्ट जाए, लेकिन इससे पहले वो कोर्ट नहीं जाएगा। लेकिन उससे पहले जिस तरह का माहौल, इस तरह का आ, भारत सरकार का मन और उसके बाद सोशल मीडिया पर जिस तरह का कैंपेन चलाया जा रहा है, जिससे साफ जाहिर है कि लोग ये मानते हैं कि अगर Twitter law of the land, Bharat के कानून का सम्मान नहीं करता है, केंद्र सरकार के आदेश को नहीं मानता है, तो उस पर बैन लगाना जरूरी है, क्योंकि इस प्लेटफॉर्म का बेजा इस्तेमाल किसान आंदोलन के तहत लगातार किया जाता रहा है। भारत विरोधी, भारत की एकता, अखंडता और संप्रभुता के खिलाफ लगातार कंटेंट पोस्ट किया जाता रहा है और इसके हजारों सबूत आपको अभी भी ट्विटर खंगालने पर आसानी से दिखाई दे जाएंगे। ऐसे में गंभीर मामलों को सिर्फ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के आधार पर खारिज नहीं किया जा सकता, क्योंकि खुद ट्विटर ने कैपिटल हिल पर जो जब जनवरी महीने में अमेरिका में ट्रंप के समर्थकों ने हमला किया, वहां पर कैपिटल हिल में घुसे, तो उसका जिम्मेदार प्रेसिडेंट ट्रंप को मानते हुए खुद एक सिटिंग प्रेसिडेंट, मौजूदा प्रेसिडेंट का ट्विटर अकाउंट उन्होंने बैन कर दिया। कहा गया कि यह गंभीरता का मामला है, सिर्फ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का मामला नहीं है, लिहाजा वो डिलीट करते हैं ट्रंप के अकाउंट को। वहां पर इस तरह की हिंसा होती है तो वो प्रेसिडेंट का भी अकाउंट डिलीट कर देते हैं, और यहां इंडिया में वो कहते हैं कि दरअसल ये तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का मामला है, जबकि यहां पर भी कुछ इसी तरह की घटना हुई लाल किले पर।
इतना बड़ा कांड हुआ, जगह जगह हिंसाएं हुई और उन हिंसा के जिम्मेदार अकाउंट्स को बंद करने के लिए इस तरह के बहाने ट्विटर कर रहा है। अब होगा क्या? दो चीजें हो सकती हैं। या तो ट्विटर आसानी से जो भारत सरकार ने आदेश दिया है फिलहाल ग्यारह सौ अठहत्तर अकाउंट्स को ब्लॉक करने का, उनको पूरी तरह से मान ले, या फिर भारत सरकार के पास भी अब कोई चारा नहीं बचता है, क्योंकि जिस तरह के हालात ट्विटर के जरिए खड़े किए जा रहे हैं, ऐसे में भारत सरकार भी ठोस कदम उठा सकता है। ठोस कदम का मायने क्या है? ठोस कदम कुछ ऐसे ही जिस तरह से टिकटॉक जैसे प्लेटफॉर्म के लिए उठाए गए, यानी ब्लॉक करना। उसके रिपरकशन, अंतर्राष्ट्रीय प्रोपेगेंडा उसके बाद खड़ा हो सकता है, वो एक अलग कहानी है, वो वैसे भी हो ही रहा है। लेकिन ट्विटर के होने से और ट्विटर के भारत के कानून के न मानने से जो हिंसा, जो गड़बड़ियां हो सकती हैं, उसको रोकने के लिए शायद भारत सरकार के पास अब यही चारा है। और अगर भारत सरकार ट्विटर के सामने झुकी तो जिस तरीके से ट्विटर अपनी मनमानी पूरी दुनिया में करता रहा है, उसकी मनमानी को रोकना पॉसिबल नहीं हो पाएगा। लिहाजा अब लोगों के बीच से आवाज उठने लगी है कि ट्विटर को बैन किया जाए। वो लोग जिनकी संख्या, जिनके फॉलोअर्स की संख्या लाखों में है, वो भी खुद कह रहे हैं कि हाँ, ट्विटर पर कार्रवाई जरूरी है अगर वो केंद्र सरकार के आदेश को नहीं मानता है। इतने गंभीर मामले में अगर ट्विटर इस तरह की कोताही बरतता है, इस तरह का ढीठता दिखाता है, तो कार्रवाई तो बनती है। बाद में वो सुप्रीम कोर्ट जाएं या फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पर चिल्ला चिल्पों करते रहें, वो बाद का मामला है। लेकिन फिलहाल सीधा एक संप्रभुता संपन्न देश के तौर पर भारत को कार्रवाई करनी होगी। इसका रिपरकशन क्या हो सकता है? ट्विटर के लिए यह होगा कि सत्तर करोड़ यूजर्स इंडिया में जो इंटरनेट यूज करते हैं, ऐसे देश में जो मार्केट उसका मिला है वो मार्केट उसके लिए खत्म हो जाएगा, बंद हो जाएगा, उसके रास्ते बंद हो जाएंगे। नतीजा ये होगा कि यू एस में अरबों डॉलर के जो उसका शेयर हैं वो धड़ाम से नीचे आसानी से गिर सकते हैं। इसका अंदाजा ट्विटर का होगा। और दूसरी स्थिति क्या हो सकती है? दूसरी स्थिति यह हो सकती है कि यूजर्स खुद ट्विटर के प्लेटफॉर्म से दूर हटना शुरू हो और दूसरे प्लेटफॉर्म की तरफ रुख करना शुरू करें। जिस तरह के मामले में हमने हाल ही में व्हाट्सएप के मामले में देखा कि व्हाट्सएप ने एक तरफा प्राइवेसी पॉलिसी बदलने का ऐलान किया, लेकिन जिस तरीके से लोगों ने सिग्नल ऐप की तरफ जाना शुरू किया, अचानक लाखों लोगों ने, मिलियंस में यूजर्स सिग्नल ऐप की तरफ रुख करने लगे, तो व्हाट्सएप को अपनी पॉलिसी थोपने का जो आदेश है, जो इरादा है, वो बदलना पड़ा। कुछ इसी तरह का मामला यहां पर भी कर सकते हैं, लेकिन यूजर्स ट्विटर के मामले में ऐसा कितना कर पाएंगे वो देखने वाली बात होगी। वो एक तरह की दूर की कौड़ी ही नजर आती है, वो इतनी आसानी से ट्विटर के मामले में कम से कम होना संभव मुझे दिखाई नहीं देता पर्टिकुलरली। ऐसे में एक ही रास्ता है, जो ट्विटर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पर जो भड़काऊ कंटेंट है, फेक न्यूज है, उसको बैन करना नहीं चाहता, वो सीधे सीधे प्रेस की स्वतंत्रता के नाम पर इस तरह के प्रोपेगेंडा को आगे बढ़ाना चाहता है तो उसको बताना जरूरी है कि जो यू एस के कानून में अमेंडमेंट, फर्स्ट अमेंडमेंट में जो प्रेस की स्वतंत्रता का जिक्र बाकायदा लिखित में किया गया है, भारत के जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का जो आर्टिकल है उसमें प्रेस का कोई जिक्र नहीं है। यानी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जरूर है, लेकिन इस तरह की प्रेस की स्वतंत्रता जो कि बेलगाम हो, इसका संविधान में कोई प्रावधान नहीं है। लगाम सब पे है, लगाम प्रेस पे भी है, लगाम लोगों पर भी है और लगाम यहां पर काम करने वाली विदेशी कंपनियों पर भी है, एजेंसियों पर भी है, बशर्ते कि वो भारत के कानून का, भारत के संविधान का पालन करे, सम्मान करे। गेंद अब भारत सरकार के पाले में है। देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले दिनों में भारत सरकार क्या कार्रवाई करती है। आगे आगे देखिए होता है क्या है। नमस्कार।